Namaskar dosto, वापस स्वागत है आपके अपने YouTube channel car DEKH LO में। मैं वापस आ चुका हूँ वीडियो लेके। तो आज जो वीडियो बनेगा वो Nexon JET Edition का बनेगा। तो आज ओवरऑल बात करेंगे कि इसमें जो 33,000 एक्स्ट्रा देना पड़ता है तो वो क्या सही है, और 33,000 अगर एक्स्ट्रा देना पड़ता है तो उस अनुसार इसमें क्या वो सारा चीज़ फीचर्स एक्स्ट्रा आपको मिलता है या नहीं मिलता, वो सारे चीज़ मैं कवर करूँगा। तो वीडियो में बने रहे और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। तो दोस्तों करते हैं फिलहाल वीडियो को कंटिन्यू। तो सबसे पहले बात करेंगे इसके की से। तो यहाँ जो आप की देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे वही जो टॉप मॉडल में आपका की आता था वही चीज़ आने वाला है। वही आपका lock, unlock, follow me, home lamp, boot open करने का एक्सिस बटन, यहाँ पे सारा चीज़ मिल जाता है और पूरी तरह से पियानो ब्लैक में रहेगा और पीछे वही आपका टाटा का लोगो मिलता है। ड्यू टू सेमीकंडक्टर अभी एक ही आपको मिलता था चाबी, लेकिन आपको जेट एडिशन में आपको दो चाबी मिलेगा और ये पूरी तरह से स्मार्ट चाबी है जो कि काफ़ी अच्छा है। इनकेस अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस चाबी से हम क्या-क्या कर सकते हैं तो एक पर्टिकुलर मैंने इस चाबी का वीडियो भी बनाया, अगर आप जाके देखना चाहते हो तो आप मेरे चैनल में जाके सर्च कर सकते हैं। उसमें बहुत सारा मैंने एक्स्ट्रा हाइडन फीचर बताया जो इस चाबी के थ्रू आप बहुत कुछ अपने गाड़ी से करवा सकते हैं। तो आप जा सकते हैं उस वीडियो को आप देख सकते हैं। तो फिलहाल अभी करते हैं जेट एडिशन का वीडियो को कंटिन्यू। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में। तो सबसे पहले इसके फ्रंट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको वही हेडलैम्प सेटअप आपको मिल जाएगा डुअल चैम्बर में और यही एलईडी आपको लाइट मिलने वाला है। Then बीच की कंसोल की बात की जाए तो वही आपको पियानो ब्लैक का मिलेगा और बीच में वही आपका टाटा का लोगो मिल जाता है। नीचे आते हैं तो वही टॉप मॉडल की तरह आपको सिल्वर का आपको फ्रंट बम्पर प्रोटेक्शन और वही टाटा का ट्रायरो डिज़ाइन आपको मिल जाता है। नीचे आते हैं तो वही डी शेप में आपको फॉगलैम्प का अवेलेबल यहाँ पे स्पेस मिल जाता है और अवेलेबल फॉगलैम्प भी मिल जाता है। तो ओवरऑल फ्रंट फीचर्स की बात की जाए तो कोई चेंजमेंट नहीं है, वही टॉप मॉडल का सारा चीज़ आपको अवेलेबल मिल जाता है। फ्रंट में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया और ना एक्स्ट्रा कोई चीज़ आपको डाला गया है। तो ये चीज़ रहा फ्रंट प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के साइड से और बात करेंगे कि साइड में आपको क्या चेंजमेंट है या नहीं है। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल में। तो साइड में जो चेंजमेंट है वो चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। कलर तो जो फर्स्ट चेंजमेंट है वो है ही, दूसरा यहाँ पे आपको हैशटैग जेट आपको मिल जाएगा, ये चीज़ आपका यहाँ पे चेंजमेंट मिलेगा। अदरवाइज़ अगर अलॉय व्हील्स वगैरह की बात की जाए तो यहाँ पे सेकंड चेंजमेंट मिलेगा। यहाँ पे पूरी तरह से आपको ग्रे मैट ब्लैक कलर का आपको मिल जाएगा, ये चेंजमेंट है। इस टाइप का अलॉय व्हील्स आपको सिर्फ जेट एडिशन में ही मिलेगा। डिज़ाइन आपको सेम है लेकिन जो कलर का चेंजमेंट है वो जेट में आपको अलग मिलने वाला है। Then side की बात की जाए तो वही ग्लाइडिंग, वही 209 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको सारे चीज़ मिल जाएगा। ऊपर में आते हैं तो ऑटो आरवीएम आपको फोल्डेबल के साथ मिल जाता है। यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर भी मिल जाता है। डोर हैंडल में आते हैं तो ये आपका बॉडी कलर मिलेगा। यहाँ पे कोई क्रोम फिनिश आपको नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। साइड के प्रोफाइल से एक चेंजमेंट देखिएगा तो यहाँ पे जो आप बीट देख रहे हैं ये वाइट कलर का आता है, लेकिन आपको जेट में आपको यहाँ पे ब्लैक कलर का मिल जाएगा और यहाँ पे जो है सिल्वर कलर का आपको मिल जाता है। ये चेंजमेंट आपको साइड प्रोफाइल से आपको मिल जाएगा। तो ये रहा ओवरऑल गाड़ी का पूरी तरह से साइड प्रोफाइल।
साइड में कोई खास चेंजमेंट जो था मैंने आपको बता दिया और एक्स्ट्रा कोई बड़ा वाला चेंजमेंट आपको नहीं किया गया है। तो ये रहा गाड़ी का ओवरऑल साइड प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल में। तो सबसे पहले ऊपर की बात की जाए तो पीछे आपको वही हाई स्टॉप लैंप आपको लाइट मिल जाएगा। यहाँ पे आपको डिफोगर, वही वाइपर आपको सारे चीज़ मिल जाएगा। यहाँ पे जो आपका अगला चेंजमेंट किया गया है पीछे के साइड से, ये चेंजमेंट है। यहाँ पे आपको सिल्वर कलर का आपको बीट मिलता है, जो कि यहाँ पे वाइट और वहाँ पे भी आपको वाइट मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको सिल्वर कलर का मिलेगा। Then पीछे के रियर के लाइट की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको सेम लाइट मिलेगा, वही एलईडी और वही रेगुलर लाइट के सेटअप के साथ आपको यहाँ पे मिल जाता है। Then बीच की कंसोल की बात की जाए, वही टाटा का लोगो, यहाँ पे कैमरा और पियानो ब्लैक यहाँ पे आपका डिज़ाइन मिल जाता है। यहाँ पे क्या है कि Nexon आपको ब्लैक कलर का आपको मिलेगा बेजिंग, जो नीचे आप देख पा रहे होंगे। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है और then अगर नीचे की ओर आते हैं तो डुअल पार्किंग सेंसर और यहाँ पे रिफ्लेक्टर और वही टाटा का डी शेप में आपको यहाँ पे डिज़ाइन अवेलेबल मिल जाता है। नीचे आपको वही सिल्वर कलर का आपको बम्पर प्रोटेक्शन बड़ा सा मिल जाएगा जो गाड़ी को प्रोटेक्ट करता है। तो ओवरऑल रहा ये गाड़ी का सारा बैक प्रोफाइल जो आपको मिल जाता है। तो एक बार करते हैं बूट को ओपन और वहाँ क्या एक्स्ट्रा आता है या नहीं आता वो मैं आगे बताऊंगा। तो बूट को ओपन करने के लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, आप प्रेस करोगे तो बूट को ओपन हो जाएगा। यहाँ पे वही आपका पार्सल ट्रे आपको मिल जाएगा। और then बात की जाए बूट की तो यहाँ पे साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। नीचे आपको सेम वही स्टेपनी टायर मिल जाएगा जो कि यहाँ पे गुडईयर का आपको टायर मिलने वाला है। Then बात की जाए इसकी टायर साइज की तो one ninety five by sixty R sixteen inch का आपको टायर मिल जाएगा और यहाँ पे पंचर रिपेयर किट आपको अवेलेबल मिल जाता है। तो ओवरऑल बात की जाए इसकी बूट में तो उसमें भी कोई ख़ास चेंजमेंट नहीं है, वो सारा चीज़ है जो आपके टॉप मॉडल में आता था, तो ये चीज़ फैसिलिटी मिल जाता है। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के फ्रंट इंटीरियर में और बात करेंगे कि फ्रंट इंटीरियर में क्या-क्या चेंजमेंट है। फ्रंट प्रोफाइल में आने के बाद जो सबसे बड़ी चेंजमेंट दिखती है वो है यहाँ पे सीट का। यहाँ पे पूरी तरह से लेदरेट आपको सीट मिलता है विथ आपको वेंटिलेटेड सीट यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे छोटा-छोटा आप छिद्र देख रहे हैं, इससे आपका एसी का हवा भी आएगा जो कि गर्मी के टाइम पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। और एसी वेंट को कंट्रोल करने के लिए, सीट के एसी वेंट को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे बटन है। आप one two three fan speed के साथ आप अपने सीट के एसी वेंट का कंट्रोल आप कर सकते हैं। तो ये चीज़ काफ़ी बड़ा चेंजमेंट आ चुका है। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के अंदर और बात करेंगे इंटीरियर को लेकर कि इसमें आपको क्या-क्या चेंजमेंट देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आ चुके हैं अब गाड़ी के इंटीरियर में, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी प्रीमियम और बहुत ज़बरदस्त लगता है। और यहाँ जो डैशबोर्ड अगर आपका देख पा रहे होंगे तो ये चीज़ ना काफ़ी अच्छा यहाँ पे डिज़ाइन दिया गया है। अगर आप माइक्रो में अगर आप देख पा रहे होंगे तो काफ़ी ज़बरदस्त लगता है ये चीज़ देखने में।
और ये चीज़ स्टार्ट होके वहाँ से लेकर यहाँ तक पूरी तरह से एंड है, जो काफ़ी अच्छा डैशबोर्ड को एक डिज़ाइन दे देता है। Then बात की जाए फ्रंट डैशबोर्ड की, तो यहाँ पे आपको लमसम आपको सारा चीज़ सेम ही मिलता है, बस ये चीज़ जो है ये डिज़ाइन आपको चेंजमेंट मिलता है। Then बात की जाएगी इसकी ग्लो बॉक्स की, तो यहाँ पे वही आपको कूल्ड ग्लो बॉक्स मिल जाता है और वो सारा स्पेस और स्पेसिफिकेशन सारा चीज़ पहले के जैसा ही मिल जाता है। Then यहाँ पे अगर आप आते हैं तो वही पियानो ब्लैक मिलेगा और यहाँ पे Nexon का बेजिंग होगा, तो ये चीज़ मिल जाता है। और एसी वेंट आपको नॉर्मल कोई क्रोम फिनिश आपको नहीं मिलने वाला है। Then यहाँ पे अगर एसी वेंट के कंट्रोल पे आते हैं तो सारा आपको यहाँ पे कंट्रोल मिल जाता है। एक एक्स्ट्रा यहाँ पे बढ़ जाता है एक्सप्रेस कूलिंग। ये चीज़ क्या है ना कि अगर आपकी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा धूप में अगर खड़ी है तो आप तुरंत कूलिंग चाहते हैं तो आप एक्सप्रेस कूलिंग के थ्रू आप गाड़ी को कूल कर सकते हैं। Then अगर नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको बारह वोल्ट का चार्जर मिल जाएगा, यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा, वो सारा फैसिलिटी वहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप थोड़ा सा देख सकते हैं यहाँ पे गियर में आपको डिज़ाइनिंग दिया गया है जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। गियर पे आते हैं तो यहाँ पे सिक्स गियर एक रिवर्स के साथ मिलता है और रिवर्स के लिए एक यहाँ पे आगे क्लिप मिलता है, इसको आपको ऊपर करना पड़ता है तब जाके ये आपका रिवर्स वर्क करता है। Then अगर यहाँ पे आते हैं तो वही city mode, eco mode, sporty mode, यहाँ पे सारा ड्राइव का मोड अवेलेबल है। एक्स्ट्रा इसमें आपका बढ़ जाता है वायरलेस चार्जिंग। Then इसमें एक आपका आर्मरेस्ट भी मिल जाता है और ये काफ़ी अच्छा है, पूरी तरह से लेदर आपका कवर किया गया है, तो इसे ओपन करने के लिए यहाँ पे करना है। Then अगर इसके ग्लो बॉक्स में आते हैं तो यहाँ पे आपको कोई कूल्ड ग्लो बॉक्स नहीं मिलता है। Nexon में एक्चुअली तो कूल्ड ग्लो बॉक्स मिल जाता था, लेकिन यहाँ पे कूल्ड ग्लो बॉक्स आपके वायरलेस चार्जिंग के कारण नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पे जो स्पेस था वो वायरलेस चार्जर ने घेर रखा हुआ है, तो ये चीज़ रहा। Then आते हैं इसके स्टीयरिंग में, तो स्टीयरिंग वही टाटा का डी शेप में स्टीयरिंग मिलेगा और ये पूरी तरह से लेदरेट कवर के साथ ग्रिप किया गया है जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है। इधर आते हैं तो इधर आपका माउंटेड कंट्रोल मिल जाता है, कॉल रिसीव करना, कट करना, म्यूट करना, सारी फैसिलिटी आपको यहाँ पे मिल जाती है। इधर एक्स्ट्रा आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। Then बात की जाएगी तो यहाँ पे पूरी तरह से पियानो ब्लैक कलर में मिलता है और वही बीच में आपका टाटा का लोगो मिल जाता है। एयरबैग की बात की जाए तो यहाँ पे आप एयरबैग की बेजिंग आप देख पा रहे होंगे और एक वहाँ पे एयरबैग आपको मिल जाता है, तो दो एयरबैग इस गाड़ी में आपको अवेलेबल है। Then steering की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको टिल्ड स्टीयरिंग ही मिलता है, इसमें कोई आपको टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग आपको नहीं मिलता है। Then अगर इधर आते हैं तो यहाँ पे आपको पुश बटन स्टार्ट के लिए आपको बटन मिल जाता है। Then इसके वाइपर में आते हैं तो ऑटो रेन सेंसर वाइपर आपको यहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ पे ऑटो हेडलैम्प आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा बात हो जाता है। Then अगर इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को ऑन करते हैं तो यहाँ पे चीज़ देखते हैं कि यहाँ पे हमें क्या-क्या अवेलेबल मिल जाता है। तो आ चुके हैं गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे।
तो यहाँ पे बहुत सारा आपको फीचर्स मिल जाता है। टायर प्रेशर मोनोटाइजर आपको मिल जाता है, डिस्टेंस टू एम्प्टी मिल जाता है, आपकी गाड़ी में कितना तेल है वो सारा चीज़ आपका सारा चीज़ मिल जाता है जो कि आपके Nexon के टॉप मॉडल में मिलता था। वो सारा चीज़ सेम है, इसमें कोई ख़ास आपको अंतर आपको नहीं मिलता है। सारा चीज़ आपको यहाँ पे डिजिटल ही मिल जाता है, तो वो सारा चीज़ आपको यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। तो ये रहा। Then अगर इसके आते हैं ओ आर बी एम को, तो बाहर के ओ आर बी एम को अगर फोल्ड करना है तो यहाँ से ही आप कर सकते हैं सारा चीज़। Then अगर अंदर के मिरर को एडजस्ट करना है तो वहीं से आप एडजस्ट कर सकते हैं, वो सारा फैसिलिटी वहाँ पे आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको चारों पावर विंडोज़ मिल जाएगा, वन टच डाउन आपका विंडो वाला आपको मिल जाएगा, फ्रंट ड्राइवर डोर के साइड वाला। इधर आपको चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिल जाता है, और अगर छोटा मोटा अगर कुछ कैरी करना चाहते हैं की वगैरह तो आप यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। डोर हैंडल में जाते हैं तो यहाँ भी आपको ब्राउन कलर का डोर हैंडल मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। Then अगर नीचे आते हैं तो वन लीटर का आपका बोतल होल्डर और यहाँ पे आपको एक अम्ब्रेला होल्डर यहाँ पे मिल जाता है। नीचे अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे अपना पर्स वगैरह आप यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। तो ये सारे फैसिलिटी यहाँ पे आपको मिल जाता है। वहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वहाँ पे आपका अम्ब्रेला होल्डर मिल जाता है। Then इसकी म्यूजिक सिस्टम की बात की जाए तो यहाँ पे Android Auto, Apple CarPlay, यहाँ पे वाट थ्री वाट भी मिल जाता है। अगर आप पर्टिकुलर कोई तीन मीटर का जगह अगर आप सर्च करना चाहते हैं तो आप यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। इधर आपको वॉइस कमांड वगैरह सारे चीज़ अवेलेबल हैं। यहाँ पे एक चीज़ अच्छा है, केबिन एयर क्वालिटी। अगर आपके अंदर के केबिन में कितना अच्छा एयर है वहाँ पे आपको सारा चीज़ शो करेगा और ये चीज़ काफ़ी बेनिफिट हो जाता है। आपका जब एसी से हवा आएगा वो शुद्ध होके आएगा, पूरी तरह से प्यूरीफाई होके आएगा। ये चीज़ काफ़ी अच्छा हो जाता है। बाकी बात सारा चीज़ यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है। पीछे कैमरा वगैरह आप सारा चीज़ यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। और वही हरमन का ब्रांडेड म्यूजिक सिस्टम सेवन इंच का आएगा और वही चार स्पीकर चार ट्विटर के साथ यहाँ पे अवेलेबल हो जाता है। ऊपर में आते हैं तो यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर आपको मिल जाएगा, इधर आपको एलईडी लाइट मिल जाएगा और सनरूफ को ओपन करने के लिए यहाँ पे सारा बटन मिल जाएगा। और यहाँ पे भी आपको सनरूफ वही टिल्ड वाला आपको सनरूफ यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है। इधर आते हैं तो वही आपका कार्ड होल्डर आ जाता है। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा आपको बढ़ाया गया है कि Nexon में ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट था, ये ऑटो I R B M आ जाता है। अब आपको नाइट में शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऑटोमेटिक नाइट में शिफ्ट होगा जब रात होगी, तो ये फैसिलिटी यहाँ मिल जाता है। और ये चीज़ मैंने पहले बता दिया था कि यहाँ पे आपको रेन सेंसर वाइपर भी मिलता है। जब भी बारिश होगी, अगर वाइपर आप ऑटो में करके रखें तो जब भी बारिश होगी ये ऑटोमेटिक सेंस करेगा और आपका वाइपर चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये ओवरऑल रहा सारा फीचर्स। और जो मैं सीट में बैठा हूँ इसमें आपका सीट एडजस्टेबल भी मिल जाता है, आप अपने हाइट के अनुसार सीट को ऊपर नीचे कर सकते हैं। और then अगर यहाँ पे आते हैं तो एक बहुत अच्छा ग्रिप मिलता है और ये चीज़ काफ़ी अच्छा हो जाता है। ये स्लोली बंद होता है जो कि काफ़ी अच्छा हो जाता है, आप देख पा रहे होंगे। तो ये चीज़ काफ़ी बेनिफिट हो जाता है। एक होता नहीं कि अचानक कस के जाके वहाँ टकराता है, एक आवाज़ आता है, लेकिन इसमें वो चीज़ आपको नहीं होगा।
एक इसमें एक्स्ट्रा बेनिफिट है कि इसमें सीट एडजस्टेबल आपको मिल जाएगा बेल्ट, आप अपने हाइट के अनुसार सीट बेल्ट को ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। तो ओवरऑल रहा गाड़ी का सारा फीचर्स फ्रंट इंटीरियर में। एक बार चलते हैं गाड़ी के रियर इंटीरियर में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के रियर इंटीरियर में। आप देख पा रहे होंगे सीट जो यहाँ पे मिलता है ना पूरी तरह से लेदरेट मिलता है। और यहाँ पे जो टाटा का ट्राई एरो सिंबल में जो डिज़ाइन बनता है ना यार, एक अलग यूनिक व्यू देता है। हाँ वाइट है तो थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा कि हर एक चीज़ से आपको बचा के रखना पड़ेगा, क्योंकि वाइट बहुत जल्द गंदा हो जाता है, तो वो चीज़ आपको प्रॉपर ध्यान देना है। देन बात की जाएगी सबसे पहले गाड़ी की लेग स्पेस की, तो मैंने सीट को पूरा पीछे किया था, लेकिन यहाँ पे भी आपको काफ़ी अच्छा इनफ स्पेस मिल जाता है। देन बीच में थोड़ा सा आपको एक छोटा सा बम देखने का आपको मौका मिल जाएगा, लेकिन आराम से अगर एक पैर उधर करके और दूसरा इधर करके अगर बैठना चाहिएगा तो आप बैठ सकते हैं। पीछे आपको एसी वेंट आपको मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। बहुत लोगों को ये पता नहीं कि यहाँ पे चार्जर नहीं है, उसके लिए यहाँ पे आपका चार्जर माउंट किया गया है। अगर पीछे अगर आप चार्ज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका बारह वोल्ट का चार्जर है, आप यहाँ से आप चार्ज कर सकते हैं गाड़ी को। देन पीछे की डोर वगैरह की बात की जाए तो पूरी तरह से वही आपका डुअल टोन में आता है, एक आपका मैट ब्लैक और यहाँ पे आपको वाइट कलर का आपका मिल जाता है। पीछे वही आपका वन लीटर का बोतल होल्डर स्पेस आपको मिल जाता है और यहाँ पे बहुत अच्छा एक आर्मरेस्ट मिल जाता है। देन सबसे पहले सीट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सीट एडजस्टेबल मिल जाता है, आप अपने हाइट के अनुसार सीट हेडरेस्ट को ऊपर नीचे आप कर सकते हैं। देन बीच में अगर आते हैं तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा आर्मरेस्ट मिल जाता है। और यार एक बार आप सीट का कलर देखो, I know कि सीट का कलर वाइट है तो थोड़ा सा आपको मेंटेन करके रखना पड़ेगा, लेकिन यार एक प्रीमियम फिनिश भी देता है आपका वाइट कलर। देन यहाँ पे आर्मरेस्ट आपको मिल जाता है विद कप होल्डर के साथ, ये चीज़ काफ़ी अच्छा हो जाता है। देन इसमें एक और फैसिलिटी है कि आप अपने सीट को 40% फोल्ड करना चाहिएगा। जैसे मैं अगर इसको अनलॉक करूँ तो मैं इतना फोल्ड कर सकता हूँ और वहाँ से लेकर वहाँ तक अगर मुझे फोल्ड करना है, अगर इनकेस अगर बूट स्पेस मुझे बढ़ाना है और अगर पीछे भी लोग बैठे तो यहाँ पे आराम से एक बैठ सकते हैं, और अगर दो लोग बैठे तो वहाँ बैठ के मैं इसे फोल्ड करवा सकता हूँ। तो ये चीज़ यहाँ पे आपको बेनिफिट आपको मिल जाता है। देन ऊपर में भी आपको वही हैंड ग्रिप मिल जाता है, विथ यहाँ पे आपको एक हुक मिल जाता है। इनकेस अगर आप गाड़ी में अगर कुछ कोट वगैरह अपना कैरी करना चाहते हैं या फिर यहाँ पे कैरी करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। वो सारा फैसिलिटी यहाँ पे आपको अवेलेबल मिल जाता है। और ये रहा सनरूफ का व्यू, और ये जो है अंदर थोड़ा और जाता है, जब अगर आप इस शीशे को ओपन करिएगा तो ये भी आपका पूरी तरह से अंदर जाता है। तो वो सारा फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल आपको मिल जाता है। देन बात की जाएगी हाइट की, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा यहाँ पे हाइट मुझे मिल जा रहा है। मेरा अगर हाइट देखा जाए तो 5.6 मेरा है, लेकिन यहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छा स्पेस यहाँ पे अवेलेबल मिल जाता है। तो आराम से मेरे जैसे लोग यहाँ पे बैठ सकते हैं और काफ़ी अच्छा यहाँ पे उनको स्पेस मिल जाता है हेडरेस्ट के लिए, तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ओवरऑल रहा गाड़ी का सारा ये रियर इंटीरियर।
Then आ चुके हैं गाड़ी के इंजन प्रोफाइल में। तो सबसे पहले बात करेंगे इसकी इंजन की, और बात की जाए इसकी इंजन की तो यहाँ पे अगर आप जेट एडिशन लेते हैं तो इंजन के प्रोफाइल में कोई चेंजमेंट नहीं आता है। अगर आप अगर पेट्रोल लेते हैं तो वही 1200 सीसी का इंजन मिलेगा, और अगर आप डीजल लेते हैं तो वही सेम आपको इंजन आपको मिलने वाला है 1500 सीसी का, उसमें कोई आपको चेंजमेंट देखने का नहीं मिलता है। जेट एडिशन अगर आप लेते हैं तो इसे आप पेट्रोल में ऑटोमेटिक भी ले सकते हैं और डीजल में भी आपका ऑटोमेटिक आता है। तो then अगर बात की जाए इसकी प्राइस पेट्रोल की तो बारह लाख बारह हज़ार एक सौ रूम पड़ता है और ऑन रोड आपका पड़ता है चौदह लाख। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूंगा इसकी प्राइस की और इसमें जो फीचर्स मिलता है, इस गाड़ी को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, तो अगर मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि ये कलर अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इस कलर पे जा सकते हैं। अदरवाइज़ थर्टी थ्री थाउजेंड में आपको वो सारा फीचर्स आपको नहीं मिलता है जो कि आप टॉप मॉडल में थर्टी थ्री थाउजेंड कम करके भी आप ले सकते हैं। तो ओवरऑल अगर इस कलर को आपको पसंद आता है तो आप ले सकते हैं, वरना आप टॉप मॉडल में अदर कलर पे भी जा सकते हैं। तो ये ओवरऑल रहा सारा चीज़ मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस और मेरा रिव्यू। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, और न्यू होंगे तो याद से कमेंट जरूर करिएगा। तो दोस्तों करते हैं यहीं पे वीडियो को एंड।